नमस्कार दोस्तों इस वीडियो का हमारा टॉपिक है लिस्ट बॉक्स कंट्रोल दोस्तों वी बीए में कई सारे कंट्रोल है वो हमने पहले देखे है कौन कौन से कंट्रोल है इसमें से हमने पिछले वीडियो में कॉमो बॉक्स के बारे में देखा था अभी हम लिस्ट बॉक् वह सिर्फ उसका ओवर्वियू हम देख रहे हैं ताकि हमें पता चले कि कंट्रोल किस तरह से work करते हैं किस तरह से वह हम फॉर्म पे रख सकते हैं और उसकी जो basic functionality है वो ही हम यहाँ पर सीख रहा है उसमें हम अभी गहराई तक नहीं जा रहे हैं उसमें हम ज्यादा नहीं देख रहे हैं क्योंकि वो हमारा जो VBA का advanced programming है वो रहेगा तो अभी के लिए हम उसका basic program ही देखते है और उसकी जो basic functionality है वो ही हम देखेंगे क्योंकि जब हम advanced programming सीखे तब उसकी जो basic knowledge वो आपको पता हो तो आपको वो सीखने में आसानी रहेगी इसलिए यहाँ पे हम उसका सिर्फ overview ही ले रहे है उसके हम basic program ही देख रहे है तो दोस्तों यहाँ पे हम उसका सिधा program देख लेते है list box control का दोस्तों program में करना क्या है यह जो हमारा जो excel seat है उसमें हम design mode on करके visual basic में चले जाता है आपको इस तरह का form design करना है और जब user यह form run करे तब यहाँ पे यह form display होना चाहिए user यहाँ पे कोई भी name लिखेंगा और फिर add button पे click करेगा तो यह जो list box है उसमें वो item add हो जानी चाहिए इसमें जो name है वो add हो जानी चाहिए तो यहाँ पे मैं फिर से दूसरी item लिख लेता हूँ तो इस तरह से जितनी बार user click name लिखेगा item का और फिर button पे click करेगा तो यहाँ पे वो name वो item add हो जानी चाहिए तो यह हमारा program है दोस्तों देख लेते हैं यह program किस तरह से करना है दोस्तों यहाँ पे मैंने design mode on कर लिया है अब हम visual basic के code window में चले जाते हैं यहाँ पे project पे right click करके हम नया form add कर लेते हैं user form दोस्तों यह नया user form आ गया अब हम इसमें क्या करेंगे एक label ले लेते हैं यहाँ पे label की जो font size है वो थोड़ी बड़ा देते है 16 की कर देते हैं और label का जो caption है वो हम रखते देते हैं items और यह जो label है उसके सामने हम एक text box रख देते है जोस्तों form कैसे design करना है वो आपके आप पे depend करता है कहां पे आप label रख रहे हैं कहां पे आप text box रख रहे हैं तो यह आप पे depend करता है यहां पे मैं text box रख दिया है उसकी font size है वो मैं बढ़ा लेता हूँ यहाँ पर font size में 16 की कर देता हूँ और दोस्तों यह जो text box है उसका हमें use हमारी coding में करना है तो यहाँ पर मैं कुछ ऐसा नाम दे देता हूँ ताकि हमें coding में use करने में दिक्कत ना हो तो यहाँ पर मैं name दे देता हूँ txt item तो यह मेरा text box हो गया और यहाँ पर मैं list box add कर लेता हूँ यहाँ पर मैं list box रख देता हूँ और यह जो list box है उस पर मैं title मतलब label दे देता हो और उसमें लिख लेता हूँ, उसका जो caption है, वो मैं बदल देता हूँ, caption रग देता हूँ, list of items, और इसकी जो text है वो, अभी के लिए left side आ रही है, तो हम इसको यहां से center alignment में ले लेते हैं, तो यह center होगे, दोस्तो मैंने पहले भी बताया था, एक बार फिर बता देता हूँ, यहां पर हम यह सभी control का सिर्फ overview ही देख रहे हैं, यह सभी control अपने आप में बड़े ही, बहुत ही, गेहरे topic है, तो सभी के, यह जो सभी control है, उसक इसकी event है, तो यह सभी जो है, वो हम हमारे VBA के जो advanced programming है, उसमें हम यह सब सीखेंगे, अभी के लिए सिफ overview ही लेते हैं, क्योंकि हमें पता जल जाएगी यह control क्या होते है, VBA form क्या होता है, तो यहां पर जो सिर्फ है वो beginners के लिए हम यह बना रहे हैं, इसलिए यहां पर हम सभी topic में, सभी control में, deep में नहीं जा रहे हैं, सिर्फ यहां पर हम इसका overview ले रहे हैं, ताकि जब आप advanced programming सीखो तब यह इसका जो basic knowledge वो आपके पास होगा, तो आपको तब ही समझने में दिकर नहीं रहेगी, तो यहां पर मैंने list box add कर दिया है, दोस्तों मैं यहां list box की font size भी बड़ा देता हूँ, और 16 कर देता हूँ, और यहां पर अब मैं list box है, उसका name देता हूँ, यहां पर list box one name आ रहा है, तो मैं उसको name देता हूँ, lt box item और यहां पर मैं एक और control रख देता हूँ, बटन, यह बटन है, उसकी font size पहले हम बढ़ा देते हैं, font size उसकी 16 की कर देते हैं, उसका जो caption है, वो हम change कर देते हैं, उसका caption हम रख देते है, add, मतलब यहां पर जो भी item लिखेगा user, और फिर add बटन पर क्लिक करेगा, तो यह list box में add हो जाएगी, तो यह add, और यह जो बटन है, उसका name हम change कर लेते हैं, क्योंकि इसका use हमें हमारी code window है, उसमें करना है, इसलिए, coding में करना है, इसलिए, तो यहां पर हम लेख देते हैं, फिर यहां पर add बटन पर क्लिक करें, तब यहां पर item एड हो जाने चाहिए, तो हम add बटन के click event पर हमें लिखना पड़ेगा, तो हम यहां पर add बटन के click event में हमारा coding लिखेंगे, दोस्तो, text box में जो भी कुछ लिखा हुआ होगा, वो हमें चाहिए, तो हमें text box के text property यूज़ करनी पड़ेगी, तो दोस्तो, यहां पर मैं एक variable ले ले लेता हूँ, item as string, और item में हम क्या store करेंगे, जो text box में जो भी कुछ लिखा हुआ होगा, वो हम item में store करेंगे, तो हमा text box का नाम क्या था, txt item, dot, उसका text हमें चाहिए, तो dot text, तो यह हो गया dot text, अब जो text box में होगा, वो हमने item variable में store कर दिया, अब हम क्या करेंगे, यह जो variable में value है, वो हम list box में add करेंगे, तो list box में value add करने के लिए हमें पहले तो list box का name लिखना पड़ेगा, तो हमार name था list box क lt box item, फिर लिखना है dot, add item, फिर रखने है space, और फिर आपको value देनी है, हमारी value item variable में store है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे item में, बस दोस्तों, इतना ही हमारा program है, सिर्फ तीन line का ही हमारा program है, अब हम इसको execute करके देख लेते हैं, पहले तो हम हमारे form में चले जाते हैं, यहा पर मैं लिखोंगा, one, add पर click करूंगा, तो यहाँ पर आदे, one, यह निकाल के मैं लिखोंगा, two, add पर click करूंगा, यहाँ आदे, two, दोस्तों, यहाँ क्या हो रहा है, add बटन पर जब हम click कर रहे हैं, तब यहाँ पर value निकल नहीं रही है, पूरानी value वैसे ही रह रही है, औ यहाँ पर value add हो जा रही है, तो यहाँ पर हमें coding में थोड़ा edit करना पड़ेगा, हम यहाँ पर क्या करेंगे, यह जो item add हो जाती है, add हो जाने के बाद हम क्या करेंगे, txt item जो हमार text box है, उसकी जो text property है, उसको हम क्या कर देंगे, उसमें हम value store करेंगे, कौन सी value store करेंगे, blank मतलब डबल इंवेडर कोमा शुरू करके खतम कर दे तो यह क्या हो गया blank हो गया अब हम हमारा program execute करके देखते हैं कि हम run करेंगे यहाँ पर लिखेंगे one add करेंगे तो यहाँ से चला गया और यहाँ पर लिखेंगे to add यहाँ से चला गया है तो यहाँ पर हम कुछ भी लिखेंगे, वो हम add कर सकेंगे, और यह जो list box है, वहाँ पर हम इस तरह select भी कर सकते हैं, तो दोस्तों यह था list box, तो यह बहुत ही simple सा program है, तो इसकी practice कर लिजिए, ताकि हमारी जो advanced programming में है, जो हम सीखेंगे, जो हम देखेंगे, उसमें आपको दि कि यहाँ, तैंक यू.